भारतीय हॉकी टीम के मुख्य कोच GrahamReid ने इस्तीफा दे दिया है। पुरुष हॉकी world cup में टीम इंडिया के खराब प्रदर्शन के बाद रीड ने यह फैसला किया। GrahamReid की कोचिंग में भारत ने टोक्यो ओलंपिक में कांस्य पदक जीता था। रीड के अलावा क्लार्क और डेविड ने भी सोमवार को इस्तीफे दे दिया। उड़ीसा में खेले गए पुरुष हॉकी world cup में टीम इंडिया का प्रदर्शन कुछ खास नहीं रहा और वह क्वार्टर फाइनल में भी नहीं पहुँच पाए। अब खराब प्रदर्शन के बाद टीम इंडिया के हेड कोच GrahamReid ने इस्तीफा दे दिया है। रीड के अलावा विश्लेषण कोच ग्रेग क्लार्क और वैज्ञानिक सलाहकार मिशेल डेविड पेम्बर्टन ने भी त्यागपत्र दे दिया है। इन तीनों के इस्तीफे को हॉकी इंडिया ने स्वीकार कर लिया है। अट्ठावन वर्षीय रीड ने भुवनेश्वर में विश्व कप के समापन के एक दिन बाद हॉकी इंडिया के अध्यक्ष दिलीप टिर्की को अपना इस्तीफा सौंप दिया। GrahamReid ने इस्तीफे के बाद कहा, अब समय आ गया है कि मैं हट जाऊँ और अगले प्रबंधन को शासन सौंप दूँ। भारतीय टीम और हॉकी इंडिया के साथ काम करना सम्मान और सौभाग्य की बात है और मैंने इस शानदार यात्रा के हर पल का आनंद लिया है। मैं टीम को शुभकामनाएँ देता हूँ। इस्तीफा देने के बाद तीनों अगले महीने नोटिस पीरियड में रहेंगे। ऑस्ट्रेलिया के लिए हॉकी खेल चुके रीड और उनकी टीम के साथ भारत ने इकतालीस साल बाद ओलंपिक कांस्य पदक जीता था। इसके अलावा भारतीय टीम ने बर्मिंघम राष्ट्रमंडल खेलों में रजत और एफआईएच प्रो लीग 2021-22 सत्र में तीसरा स्थान हासिल किया। रीड के कोच रहते भारतीय टीम ने 2019 में एफआईएच विश्व सीरीज फाइनल्स जीता था। इसके बाद भुवनेश्वर में ओलंपिक क्वालिफायर जीतकर टोक्यो खेलों के लिए क्वालिफाई किया। रीड समेत तीनों के इस्तीफे स्वीकार करते हुए हॉकी इंडिया अध्यक्ष टिर्की ने कहा, GrahamReid और उनकी टीम का भारत सदैव ऋणी रहेगा, जिन्होंने हमें अच्छे नतीजे दिए। खासकर ओलंपिक खेल में हर यात्रा में नए पड़ाव आते हैं और अब हमें भी टीम के लिए नई सोच के साथ आगे बढ़ना होगा। भारत हॉकी world cup 2023 में नौवें स्थान पर रहा। क्रॉसओवर मुकाबले में टीम इंडिया को बारहवीं रैंकिंग की टीम न्यूजीलैंड के खिलाफ हारकर खिताब की रेस से आउट होना पड़ा था। उस मैच में निर्धारित समय तक दोनों टीमें तीन तीन की बराबरी पर थीं, जिसके चलते मुकाबला शूटआउट में गया था। शूटआउट में न्यूजीलैंड ने पाँच चार से जीत हासिल की। पिछले विश्व कप में भी भारत का प्रदर्शन निराशाजनक रहा था। तब ग्रुप में टॉप करने के बावजूद भारतीय टीम का अभियान क्वार्टर फाइनल में ही समाप्त हो गया था। भारत world cup 2023 में ग्रुप स्टेज की समाप्ति के बाद अपने ग्रुप डी में दूसरे स्थान पर रहा था। भारत के तीन मैच में दो जीत और एक ड्रॉ से सात अंक रहे। इस ग्रुप से इंग्लैंड ने बेहतर गोल औसत आठ के दम पर भारत को पछाड़कर डायरेक्ट क्वार्टर फाइनल में प्रवेश किया। यदि भारत ने इंग्लैंड को हरा दिया होता तो वह सीधे क्वार्टर फाइनल में होती। लेटेस्ट स्पोर्ट्स अपडेट पाने के लिए मेरा चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए।